omshanti. अब हम 15 दिसंबर की श्रीवदान की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। समय की जो रफ्तार चल रही है, कलयुग बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। कहते हैं ना कि जब मूवी का एंड होता है तो सारे एक्टर्स आ जाते हैं और हौच पौच मतलब केओस हो रहा होता है, कहीं लड़ाई हो रही थी, कहीं कुछ हो रहा होता है, कहीं सुलह हो रही थी, कहीं सब कुछ होता है। तो सारे एक्टर्स एक ही बार में एक्टिंग कर रहे होते हैं। ऐसा लगता है कि टाइम बहुत तेज़ जा रहा है, मूवी के एंड बहुत फास्ट लगता हो रहा है। वो फास्ट ही हो रहा होता है एक्चुअली, क्योंकि हर एक्ट फास्ट फास्ट हो रहा होता है। तो कलयुग का अंत भी अभी आपको चारों तरफ, चारों देश बहुत एक्टिव लग रहे हैं आपको, चारों तरफ हलचलें हो रही हैं, कुछ ना कुछ हो रहा है, डेवलपमेंट्स हो रही हैं, किसी देश में कुछ हो रहा है, किसी देश में कुछ हो रहा है। तो ये लास्ट का समय चल रहा है। तो परमात्मा कहते हैं समय की रफ्तार प्रमाण सर्व प्राप्तियों से भरपूर। परमात्मा सारी प्राप्तियां करनी है, दुनियावी प्राप्ति में अगर अटक गए तो अंतकाल जो स्त्री सिमरे, अंतकाल जो धन सिमरे, अंतकाल जो पति सिमरे, बच्चे सिमरे, उसमें नहीं फंस जाना है। तो प्राप्तियां कैसे? परमात्मा से। सर्व प्राप्तियों से भरपूर रहे मायाजीत बनने वाले तीव्र पुरुषार्थी भवा। मायाजीत, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, उसमें लोभ मोह इंपॉर्टेंट भी हैं। पुरुषार्थी भवा। बाप दादा ने, बाप हो गए परमपिता परमात्मा, दादा हो गए ब्रह्मा बाबा, ने जो भी प्राप्तियां कराई हैं उन सर्व प्राप्तियों को स्वयं में जमा कर भरपूर रहो। क्या प्राप्तियां हैं? ज्ञान है, गुण है, शक्तियां हैं, है ना। उन सर्व प्राप्तियों को स्वयं में जमा कर भरपूर रहो, मतलब उनकी स्मृति में रहो। हर दिन अगर परमात्मा के ज्ञान की बातें हम याद करेंगे, अपने मन बुद्धि को एकाग्र करने की कोशिश करेंगे उन ज्ञान की पॉइंट से, बाबा की याद से, तो सारी प्राप्तियां आ जाएंगी। कोई भी कमी ना रहे। जहाँ भरपूरता में कमी है वहाँ माया हिलाती है। अगर परमात्मा से भरपूरता में कमी है तो ऑब्वियसली हम मायावी चीज़ों की तरफ जाएंगे, दुनियावी चीज़ों में खुशी खोजनी शुरू करेंगे, सुख खोजना शुरू करेंगे, जिससे क्या होगा, माया अंदर हमें तंग करना शुरू कर देगी। हमारे अंदर लोभ होगा, अहंकार आएगा, नफरत आएगी। तो परमात्मा कहते हैं जब तुम मेरे से भरपूर होते हो तो तुम्हें क्रोध, अहंकार, नफरत नहीं आती है। लेकिन जब तुम दुनिया की तरफ अपना मुंह फेरते हो तो वहाँ पे जब तुम्हें अप्राप्तियाँ दिखती हैं, कलयुग में तो कोई प्राप्तियाँ हंड्रेड परसेंट होती नहीं है, तो वहाँ जब तुम्हें अप्राप्तियाँ दिखती हैं तो तुम्हें कुछ ना कुछ अंदर होता है, तो माया उत्पन्न हो जाती है। सदा प्राप्तियों से भरपूर रहना, कोई एक भी प्राप्ति से वंचित नहीं रहो, सर्व प्राप्तियाँ हों। समय की रफ्तार प्रमाण, कोई भी समय कुछ भी हो सकता है, दुनिया में कुछ भी हो सकता है, पांच तत्व शरीर में, है ना। तो भूकंप, ज्वालामुखी, लड़ाई झगड़े, वायरस जैसे दिख रहे हैं, कोविड वायरस फिर से आ रहा है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए तीव्र पुरुषार्थी बन सभी से भरपूर बनो, परमात्मा से प्राप्तियां रहो, सुख शांति आनंद खुशी दुनियावी चीज़ों से नहीं, नहीं तो फिर वो जब उथल पुथल में आएंगे तो आप भी उथल पुथल में हो जाएगा आपका मन। उससे नहीं, परमात्मा से सब कुछ, सब कुछ इच्छाएं परमात्मा से रखनी है। अब नहीं तो कभी नहीं, अभी नहीं करेंगे तो कभी नहीं हो पाएगा। लास्ट में कर लेंगे, प्रैक्टिस कर लेंगे, नहीं हो पाएगा। उस समय मन बुद्धि हमारे कंट्रोल में, आत्माओं के कंट्रोल में नहीं रहेगी, हम आत्माओं के। तो ये प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है, जो कि brahmakumaris इसमें सिखाई जाती है। हर दिन सीखते हैं हम इसको, मुरलियाँ पढ़ करके, मेडिटेट करके, लेक्चर सुन करके। omshanti इसके साथ।